Hello everyone, welcome to feedback academy. I am PV Sharma and इस वीडियो में हम लोग जितने भी Current Affairs के क्वेश्चंस 14 से 20 जून 2020 में इंपॉर्टेंट आए थे वो हम लोग डिस्कस करेंगे। Weekly current affairs की वीडियो है। हम लोग जो डेली वीडियोस होते हैं उसमें डिटेल में आपको क्वेश्चंस बताते हैं। इस वीडियो में हम लोग शॉर्ट में बताएंगे because 70 questions के करीब हम लोग डिस्कस करेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अगर हर एक क्वेश्चन को हमने बहुत डिटेलिंग में डिस्कस करा तो। अगर आपको डिटेलिंग में जाना है, आपको अगर टेक्निक्स और ट्रिक्स सीखनी है कि कैसे एक पर्टिकुलर फैक्ट को याद रखना है, प्लस आपको गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशंस के बारे में रोज़ जानकारी चाहिए, सो आप हमारी जो डेली वीडियोस है जो हम सुबह सात बजे अपलोड करते हैं हमारे चैनल पे वो देख सकते हैं। सो चलिए फिर इसी के साथ आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, RBI sets up dash panel to review ownership of private bank. Dash में जो उस पैनल के चेयरमैन होंगे उनका नाम है, तो उस पैनल के चेयरमैन कौन है? उस पैनल के चेयरमैन है पी के मोहांती, जिनकी फोटो आप अपने लेफ्ट साइड पे देख सकते हैं। सो बेसिकली जितने भी प्राइवेट बैंक्स हैं उनके ऊपर निगरानी रखने के लिए ये सेटअप करा है आरबीआई ने। सो उनके चेयरमैन कौन है? पी के मोहांती, राइट। आरबीआई के गवर्नर कौन है? शशिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जीओआई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इन्होंने कॉन्स्टिट्यूट करा है कौन सी कमेटी, जो फायर एक्सीडेंट हुआ था आईओसीएल में टर्मिनल जयपुर में, तो उसके बाद कौन सी कमेटी एक सेटअप हुई थी। सो वो कोई और कमेटी नहीं है, वो है एमबी लाल कमेटी। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है because अभी रिसेंटली आसाम में भी एक ऑयल फील्ड में आग लगी है एंड उस कमेटी के रिकमेंडेशंस बिल्कुल सेम थे क्योंकि वो 2009 में सेटअप करी गई थी एंड उसके रिकमेंडेशंस के हिसाब से ही काम हो रहा था, मगर उसके बावजूद आग लग गई है। सो इसके लिए उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए इस कमेटी के जितने भी सुझाव थे उनके ऊपर एक बार फिर से चर्चा होगी एंड देखा जाएगा कि क्या-क्या गड़बड़ हुई और क्या-क्या सुधार हो सकते हैं, राइट। ये है आपके एम बी लाल जी जिनके ऊपर ये कमेटी रखी गई थी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, who is appointed as the India's next ambassador to Philippines. So वो कौन है? वो है आपके शंभू एस कुमकरन, राइट, जिनकी फोटो आप देख सकते हैं। फिलीपींस ज्योग्राफिकल लोकेशन फिलीपींस की ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अटॉर्नी जनरल कौन है इंडिया के? अटॉर्नी जनरल है के के वेणुगोपाल, जिनकी फोटो लेफ्ट में है। एंड ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज उनको एक साल का एक्सटेंशन मिल चुका है। अभी वो रिटायर होने वाले थे, मगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रिक्वेस्ट पे उन्होंने जो एक साल का एक्सटेंशन था वो एक्सेप्ट कर लिया है। अटॉर्नी जनरल कौन होते हैं? वो एक तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट के वकील होते हैं। कोई भी केस अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लड़ना है सो उनके प्रति जो केस लड़ेगा, उनके साथ जो केस लड़ेगा उनके बिहाफ पे वो लड़ेंगे के के Venugopal ji. Question number fifth है, कौन से एक्टर अभी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं बिहार खादी के? सो, वो बिहारी एक्टर ही हैं और वो बहुत मशहूर एक्टर हैं, आपने शायद उनकी सीरीज़ देखी होगी मिर्ज़ापुर, राइट। सो वो हैं पंकज त्रिपाठी जी। सो बिहारी खादी के ये ब्रांड एम्बेसडर चुने गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन बना है new president of seventy fifth UN General Assembly? वो कोई और नहीं है, वो है वॉल्कन बॉस्कीर। एंड अगर बाकी तीन ऑप्शंस देखें तो ये 2017 में बने थे, ये 2018 में, ये 2019 में एंड वॉल्कन बॉस्कीर बने हैं 2020 में। ओके, एंड ये कहाँ के हैं? ये टर्की के हैं। मैप में आप देख सकते हैं टर्की यहाँ पे आता है ईरान के साइड में। ओके, सो इनका जो सेशन है वो कब शुरू होगा? वो होगा शुरू सितंबर 2020 से। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो कौन सी मिनिस्ट्री ने अभी सहकार मित्र स्कीम लॉन्च करी है? वो करी है ministry of agriculture and farmer welfare ने। इस स्कीम के तहत क्या होगा, जितने भी जितने भी कैंडिडेट्स इस स्कीम में एनरोल्ड होंगे, जो इस स्कीम के साथ एसोसिएटेड होंगे, उनको इंटर्नशिप प्रोग्राम्स प्रोवाइड कराए जाएंगे, जिससे कि उनकी ऑन जॉब ट्रेनिंग हो सके और वो एम्प्लॉयमेंट के लिए और अच्छे हो सके। राइट, इनको किसने लॉन्च करा था? इनको नरेंद्र सिंह तोमर जी ने लॉन्च करा था, जो मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर हैं। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें सो फीफा की लेटेस्ट रैंकिंग में इंडिया की रैंक क्या है? फीफा की लेटेस्ट रैंकिंग में इंडिया की रैंक है 108, right. And FIFA world cup 2022 कब होगा? कतर में। इसलिए मैंने आपको फोटो डाली थी ताकि आपको पास दो इन्फॉर्मेशन आ जाए एक ही फोटो से, राइट। प्लस जो फीफा के हेडक्वार्टर्स है वो स्विट्जरलैंड में है एंड जो प्रेसिडेंट है वो गियानी इन्फांतिनो है, राइट। फर्स्ट नंबर पे कौन है? बेल्जियम। क्वेश्चन नंबर नाइन है, कौन सी country Shohjodha online plasma network Covid nineteen के लिए लॉन्च करेगी? सो वो कंट्री है बांग्लादेश। बांग्लादेश की ज्योग्राफिकल लोकेशन आपको पता ही है, वेस्ट बंगाल के पास आता है। एंड जो वहाँ की पीएम है वो कौन है? Sheikh Hasina. So basically plasma therapy के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया गया है, जो भी पेशेंट सही होंगे वो अपना प्लाज्मा दे सकते हैं और उसको रिसीव कर सकते हैं ताकि एक फॉर्मल स्ट्रक्चर बन सके। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, COVID nineteen and child labour, a time of crisis a time to act. ये जो रिपोर्ट है ये किस ऑर्गेनाइजेशन ने रिलीज़ करी है? सो ये रिलीज़ करी है यूनिसेफ ने, राइट। सो इसमें बेसिकली इस रिपोर्ट में क्या बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से चाइल्ड लेबर के केसेस बढ़े हैं, बिकॉज जिस जिस कंट्रीज़ में लेबर्स की शॉर्टेज हुई है वहाँ वहाँ पे चाइल्ड लेबर्स जो हैं उनको फोर्स करा जा रहा है कि वो ज़्यादा मेहनत करें। एंड ये भी नहीं कि डेफिनेट अमाउंट ऑफ काम कराया जा रहा है, उनसे बहुत ज़्यादा काम कराया जा रहा है, राइट। सो इसलिए ये रिपोर्ट निकाली है यूनिसेफ ने, जिसमें इसके बारे में जितने भी इश्यूज़ हैं वो डिस्कस करे हैं। यूनिसेफ के जो डायरेक्टर हैं वो कौन है? वो है हेनरिएटा एच फोरे, और उनका जो हेडक्वार्टर्स है वो यूनाइटेड स्टेट्स न्यूयॉर्क में है। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें so who became the first observant Sikh to graduate from US military academy? वो कौन है? वो है अनमोल नारंग, जिनकी फोटो आप देख सकते हैं। सो बेसिकली ऑब्जर्वेंट सिख क्या होता है मैंने डिटेल में आपको बताया है एंड आप पीडीएफ में भी देख सकते हैं। हम इस वीडियो की पीडीएफ रिलीज़ कर देंगे जो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे है। आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ के हमारी जितनी भी पीडीएफ्स हैं उनको एक्सेस कर सकते हैं। जितनी भी वीकली डेली वीडियोस हम लोग अपलोड करते हैं, डेली वीडियोस जो सुबह सात बजे अपलोड करते हैं, वीकली वीडियोस जो हम लोग वीक वाइज अपलोड करते हैं, सबकी पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पे है। साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी तरह की अगर आपको प्रॉब्लम है पढ़ाई से रिलेटेड या फिर अदर देन स्टडीज़, तो उन सबको हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। अगर आप हमें पर्सनल मैसेज करेंगे हम डेफिनेटली रिप्लाई करते हैं। तीनों प्लेटफॉर्म्स का हमारा जो हैंडल है वो है feedback academy ऑफिशियल।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की बात करें so which country has recently joined the global partnership on artificial intelligence GPAI as the founding member so अभी रिसेंटली कौन सी कंट्री ने ज्वाइन करा है जीपीएआई को? सो, वो कंट्री और कोई नहीं है, वो है इंडिया ओके एंड ये एक ग्रुप ऑफ नेशंस हैं जिसमें बहुत सारी कंट्रीज आती हैं, सबकी डिटेल्स मैंने यहाँ पे दे रखी हैं, आप देख सकते हैं। सो बेसिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को कैसे ह्यूमैनिटी के बेटरमेंट के लिए इस्तेमाल करेंगे, कैसे उसको गलत हाथों में ना ही जाने देंगे, उन सब पे ये जो पार्टनरशिप है ये बनी है, राइट। एंड इसको as a founding member India ने ज्वाइन करा है रिसेंटली। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है quality NZ culinary cup 2020, NZ stands for New Zealand. Okay, so ये किसने जीता है? ये एक इंडियन शेफ हैं, इनको जीता है अंगद राणा जी ने, राइट। और या फिर उनका पूरा नाम है शेफ अंगद सिंह राणा, जिनकी फोटो यहाँ पे है। न्यूजीलैंड पहली कंट्री बनी है जो कोरोना वायरस फ्री बन चुकी है एंड उनके जो प्राइम मिनिस्टर है वो कौन है? जेसिंडा एर्डर्न, राइट। कैपिटल है वेलिंगटन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है who won the Sharjah online international chess championship. वो कौन है जो जीते हैं? वो है शेखरियार मामेद यारोव। वो कहाँ के बिलोंग करते हैं? वो बिलोंग करते हैं अजरबैजान कंट्री से, राइट। शेखरियार मामेद यारोव की फोटो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। एंड इंडियन ग्रैंड मास्टर थे वो कौन थे? पेंताला हरिकृष्णा, राइट। वो फर्स्ट रनर अप आए हैं, दैट इज वो इनसे हार गए थे फाइनल में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कौन सी कंट्री अभी इलेक्ट हुई है non permanent member of UN Security Council. Actually पांच कंट्रीज इलेक्ट हुई हैं, वो एक तो इंडिया ही है, इंडिया के बारे में तो सबको पता है, आयरलैंड है, मैक्सिको है, नॉर्वे है और केनिया भी है। ओके, सो ये पांच कंट्रीज हैं जो इलेक्ट हुई हैं अभी recently as a non permanent members of UN Security Councils. UN Security Council में हमको पता है पांच परमानेंट मेंबर्स होते हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं। इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन है यूएन नेशंस में? वो हैं टी एस तिरुमूर्ति जी, जिनकी फोटो आप देख सकते हैं। क्वेश्चन सिक्सटीन्थ है कौन होस्ट करेगा fourth Asian Youth Para Games 2021। So ये होस्ट करेगा बहरीन। जितने भी मैचेस होंगे वो किस किस के होंगे? वो बैडमिंटन के, एथलेटिक्स के, गोल गोल बॉल के, पैरा टाइक्वांडो, पावर लिफ्टिंग वगैरह के सबके सारे मैचेस होंगे। बहरीन के किंग इंपॉर्टेंट है। बहरीन के किंग कौन है? हमद बिन ईसा अल खलीफा। ओके, इन सारे क्वेश्चंस को याद करने की मैंने आपको मेमोरी ट्रिक्स भी बताई हैं जो हमारी रेगुलर वीडियोस में आती हैं। सो अगर आपको वो जाननी है तो हमारी रेगुलर वीडियोस आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे जाकर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है फिच रेटिंग्स एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इंडिया की सोवरेन रेटिंग किस लेवल पे दी है। सो बेसिकली उन्होंने बी ट्रिपल बी माइनस पे दी है एंड इसी तरह मूडीज ने बी ए ए थ्री पे दी है एंड एस एन पी जो एक और फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है उसने भी ट्रिपल बी माइनस पे ही दी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है ADB that is Asian Development Bank, इसने क्या फोरकास्ट करा है कि हमारी इंडियन इकोनॉमी फिस्कल ईयर 2021 में कितने परसेंट से ग्रो होगी। सो, इसने एस्टिमेट लगाया है कि फोर परसेंट से ग्रो होगी एंड ये बेसिकली लॉकडाउन जो हुआ है कोरोना वायरस की वजह से, जो हमारी इकोनॉमी बंद हुई है उसकी वजह से ये इतने कम रेट से हम लोग ग्रो करेंगे। ओके, प्रेसिडेंट कौन है एशियन डेवलपमेंट बैंक के? वो है मासात्सुगु आसाकावा, जो एक जापानीज है।
एंड जापानीज क्यों है? बिकॉज एशियन डेवलपमेंट बैंक में जो मेजर अमाउंट ऑफ पैसा है वो जापान का है, इसलिए यूजुअली वहाँ पे जितने भी प्रेसिडेंट्स होते हैं वो जापानीज ही होते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, which is the first state to get ISO certifications for tribal hostels. Tribal hostels के लिए आईएसओ सर्टिफिकेशंस मतलब रहने के लिए, क्वालिटी के लिए आईएसओ बेसिकली क्वालिटी सर्टिफाई करता है। ओके, सो क्वालिटी सर्टिफिकेशंस किसको मिले हैं? वो मिले हैं उड़ीसा की सरकार को। ट्राइबल्स के लिए जो हॉस्टल्स होते हैं ना वहाँ के स्टूडेंट्स के लिए, उनको आईएसओ सर्टिफिकेशंस मिले हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये सर्टिफिकेट की फोटो है जो नवीन पटनायक जी जो वहाँ के सीएम है लेके खड़े हैं, प्लस ये वहाँ के गवर्नर हैं जो कि हैं गणेशी लाल जी। क्वेश्चन नंबर 20 है घर घर निगरानी। ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है, ये किस स्टेट ने लॉन्च करी है जिससे कि वो कोविड नाइन्टीन से लड़ सकें, उसके प्रति अपने सिटीजन्स के ऊपर नज़र रख सकें एंड पता कर सकें कि कौन कोविड पॉजिटिव है और कौन नहीं। सो वो है पंजाब की गवर्नमेंट ने। ये आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड पे ये ऐप है जो वहाँ के सीएम है अमरिंदर सिंह जी वो लेके खड़े हैं। 21 क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट बाल श्रमिक विद्या योजना जिससे कि चाइल्ड लेबरर्स जो होंगे उनको एजुकेट करा जाएगा वो लॉन्च करी है। सो बेसिकली वो लॉन्च करी है उत्तर प्रदेश की सरकार ने। उत्तर प्रदेश के जो सीएम है एंड वहाँ की जो गवर्नर है उनकी फोटो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। 22 क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट कोरोना वॉरियर्स का स्टेटस देगी दिव्यांग आंगनवाड़ी वर्कर्स को? सो, वो स्टेट कोई और नहीं है, वो है मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट, क्योंकि आंगनवाड़ी जो वर्कर्स हैं वो बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे काम करके कोविड नाइन्टीन के खिलाफ हमारे जो असली लोग हैं जो हेल्प कर रहे हैं डिफरेंट कम्युनिटीज़ की, वही हैं आंगनवाड़ी वर्कर्स। ओके, सो ये वहाँ का मैप है मध्य प्रदेश का, वहाँ पे आप देख सकते हैं बंधवगढ़ नेशनल पार्क जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क आता है। क्वेश्चन 23 है कि ये एक used mask disposal device bin 19 ये कौन सी स्टेट ने लॉन्च करी है? ये लॉन्च करी है केरला की सरकार ने, और बिन 19 के साथ एक यूवी स्पॉट नाम की डिवाइस भी लॉन्च करी है जो कि केरला की सरकार ने ही लॉन्च करी है, जिससे कि हम लोग डिफरेंट डिफरेंट जितने भी रेंज ऑफ आइटम्स हैं वो हम लोग डिसइंफेक्ट कर सकते हैं। ओके, क्वेश्चन 24 है, कौन सी स्टेट ने अभी ट्रू नैट मशीन्स लॉन्च करी हैं जिससे कि वो कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग कर सके? सो वो कोई और स्टेट नहीं है, वो है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। क्वेश्चन 25 है, एक न्यू फिश की स्पीशीज डिस्कवर हुई है, कौन सी स्टेट में डिस्कवर हुई है? सो वो बेसिकली डिस्कवर हुई है अरुणाचल प्रदेश में, एंड उसका बड़ा ही अजीब सा नाम है मगर हम लोग थोड़ा आसान बना देते हैं। इसमें क्या है, इसका नाम है शीजो थोरैक्स। ओके, ये कौन सी रिवर में पाई गई है? सीकू सीरम रिवर में पाई गई है, जिससे कि उसका सरनेम बनाया गया है सीकू सीरम मेनेसिस। ओके, सो शीजोथोरैक्स नाम की ये मछली है एंड ये अरुणाचल प्रदेश में पाई गई है। ये है वहाँ के सीएम और गवर्नर, ये सीएम जी है एंड ये ही is mister B D Mishra who is the governor of Arunachal Pradesh. Question 26 है, कौन सी स्टेट ने टॉप करा है एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए मनरेगा स्कीम के तहत? सो वो स्टेट भी उत्तर प्रदेश ही है, राइट। क्वेश्चन नंबर 27 है, कौन सी स्टेट ने लॉन्च करा है कर्म भूमि, एक जॉब पोर्टल जिससे कि IT professionals को वो काम दे सकते हैं जो दूसरी दूसरी स्टेट से वापस अपनी स्टेट में आ गए हैं अपनी जॉब को खो के because of lockdown and COVID nineteen. So वो स्टेट है वेस्ट बंगाल स्टेट। ओके, वहाँ की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी एंड गवर्नर है जगदीप धांकर।
क्वेश्चन 28 है राजप्रभा फेस्टिवल हम लोग कौन सी स्टेट में मनाते हैं? सो बेसिकली ये उड़ीसा की स्टेट में मनाया जाता है। क्वेश्चन 29 है, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने ऑब्जर्व करा है अभी मास्क डे? ये करा है कर्नाटका की गवर्नमेंट ने एंड वहाँ के जो सीएम है वो है B S Yediyurappa and governor है वाजूभाई वाला। बेसिकली ये अवेयरनेस फैलाने के लिए है कि हमको सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, मास्क पहन के रखना है, राइट, एंड उन सब चीज़ों के लिए जिससे हम लोग कोविड नाइन्टीन से बच सकें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ब्रिटिश पेट्रोलियम अभी उन्होंने एक ग्लोबल बिजनेस सेंटर लॉन्च करा है, वो कौन सी सिटी में लॉन्च करा है? सो बेसिकली उन्होंने करा है पुणे में, ओके, जिससे कि वो अपना ग्लोबल बिजनेस को हैंडल कर सकें और इससे इंडियन लोगों को भी बहुत सारी जॉब्स मिलेंगी। एस्टिमेट है 2000 लोगों के करीब वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करी जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी सिटी ने अभी लॉन्च करा है Stree programme for women? So basically वो हैदराबाद सिटी ने लॉन्च करा है जिससे कि विमेन जो है वो सेफ महसूस कर सकें, उनके खिलाफ जितने भी अगर कोई डोमेस्टिक वायलेंस के केस होते हैं वो इस प्रोग्राम के तहत कंप्लेन कर सकें और उनकी हेल्प करी जाएगी। ओके, हैदराबाद सिटी जो है वो तेलंगाना में है, जहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं के चंद्रशेखर राव एंड जो गवर्नर है वहाँ के हैं तमिलिसाई साउंदरराजन। लेफ्ट में आप देख सकते हैं तमिलिसाई जी हैं एंड राइट में है के चंद्रशेखर राव। क्वेश्चन नंबर 32 की बात करें तो पहली कंस्ट्रक्शन ऑर्गेनाइजेशन कौन सी बनी है जो फुली डिजिटल हो चुकी है? वो कोई और नहीं है, वो है National Highway Authority of India. Minister of Road and Transport कौन है? नितिन जयकाम गडकरी, जो कि आपने सुना होगा नितिन गडकरी जी भी हैं। एंड जो एनएचएआई के चेयरमैन है वो है Sukhbir Singh Sandhu. Question number 33 है, what is the name of the state of the art integrated flood warning system for Mumbai? So उसका नाम है आई फ्लोज। आई फ्लोज की फुल फॉर्म क्या है? उसकी फुल फॉर्म है integrated flood warning system, right, I flows. So यही उसकी फुल फॉर्म है। सो बेसिकली मुंबई में फ्लड की वार्निंग्स के लिए जो प्रोवाइड कराएंगे एंड पहले ही बता देंगे कि कितना अमाउंट ऑफ रेन हो सकती है जिससे कि किस पर्टिकुलर एरिया में फ्लडिंग हो सकती है या नहीं। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज कौन है जो जिसने ये बनाया है वो है doctor Harshvardhan. Question number 34 है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी कस्टम ड्यूटी इंक्रीज करी है बैम्बू पे 10% से लेके कितने परसेंट, वो है 25%, जिससे कि हम लोग बाहर से कम इंपोर्ट करें एंड अपना इंडिया में बना हुआ ज़्यादा यूज़ करें। ओके, क्वेश्चन नंबर 35 है, कौन से आईआईटी ने अभी artificial intelligence based social distancing monitor ये लॉन्च करा है? सो बेसिकली ये लॉन्च करा है आईआईटी खड़गपुर ने, जिससे आपको पता चलेगा कि आप सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रख रहे हो या नहीं, दूसरा इंसान आपसे कितनी दूरी पर है। क्वेश्चन नंबर 36 है, जर्मी क्लेन ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने डेवलप करा है जिससे कि यूनिफॉर्म्स जितने भी पुलिस की होंगी उनके हेलमेट्स होंगे, उनकी स्टिक्स होंगी, वो सब सैनिटाइज कर सकते हैं। सो बेसिकली ये डीआरडीओ ने लॉन्च करा है और डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंटर ने अभी लॉन्च करा है web based solution for health care supply chain. So उस वेब बेस्ड सॉल्यूशन का नाम क्या है? उसका नाम है आरोग्य पथ। सो बेसिकली इसमें एक तरह से सब कुछ सारी चीज़ें बताई जाएंगी कि अगर कहीं पे ऑर्डर करना है तो ऑर्डर से लेकर डिलीवरी तक कैसे ऑर्डर आएगा, कैसे डिलीवरी होगी, सब बिल्कुल सप्लाई चेन के बारे में सारी जानकारी इस आरोग्य पथ नाम के वेब बेस्ड सॉल्यूशन में प्रोवाइड करी जाएंगी, जिसमें सारे के सारे इक्विपमेंट्स आएंगे, लाइक आपके मेडिकल यूटिलिटीज़ हो गए या एसेंशियल्स हो गए, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड कोई भी मेडिसिन होगी, कोई भी जैसे मेडिकल सामान हो गया, उन सब के बारे में। क्वेश्चन थर्टी एट है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च करेगी artificial intelligence enabled robot captain Arjun? वो करेगी इंडियन रेलवेज। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडियन रेलवेज में ये जो रोबोट लॉन्च करा है ये टेस्ट करेगा जितने भी यात्री होंगे उनका बोर्डिंग करेगा, उनकी स्क्रीनिंग करेगा, उनका सर्वेलेंस थर्मल चेकिंग करेगा और बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट उनके टेस्ट होंगे जिससे कि जो पर्सन टू पर्सन कॉन्टैक्ट ना हो, कोई कंटेमिनेट ना हो अगर कोई कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव है तो, इसलिए ये रोबोट बनाया गया है। मिनिस्टर ऑफ रेलवेज कौन है? वो हैं आपके पीयूष गोयल। क्वेश्चन थर्टी नाइन है world elder abuse awareness day, मतलब कि बुजुर्गों के प्रति जो अब्यूज होता है उसके प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए हम लोग दिन मनाते हैं, वो कौन सा दिन है? वो है जून फिफ्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिसेंटली वसंत राय जी अभी उनका देहांत हुआ है, सो वो कौन थे? सो बेसिकली वो क्रिकेटर थे एंड वो India's oldest first class cricketer थे, दैट इज जो रणजी ट्रॉफी खेलते हैं ना, रणजी मैचेस जो होते हैं उनको फर्स्ट क्लास क्रिकेटर्स बोलते हैं। सो वो थे ओल्डेस्ट, राइट, एंड उनका देहांत एक सौ साल पूरे होने के बाद हुआ है। क्वेश्चन फोर्टी वन है, एनसीईआरटी ने अभी MOU that is memorandum of understanding sign करा है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, जिससे कि वो अपना content as an e content दिखाएगा, दैट इज ऑनलाइन दिखाएगा। सो वो करा है उन्होंने रोटरी इंडिया के साथ। ओके, जितनी भी डिटेल्स मैं आपको बता रहा हूँ ना, पीडीएफ में आप पढ़ सकते हैं हमारी पूरी पीपीटी इसकी। मैं अभी आपको रिवाइज करवा रहा हूँ, प्लस थोड़ी थोड़ी डिटेल्स बीच में बता रहा हूँ। जैसे कि क्वेश्चन फोर्टी टू है, इंडिया ने हैंड ओवर कराया है अभी वॉर गेम सेंटर, ये एक मिलिट्री ट्रेनिंग फैसिलिटी है, ये किसको हैंड ओवर करा है और इस ट्रेनिंग फैसिलिटी का नाम भी इंडिया ही है। सो बेसिकली इन्होंने हैंडल करा है यूपीडीएफ को। यूपीडीएफ क्या है? Uganda people defence forces. Uganda यहाँ पे आता है, it's an African nation. Question forty three है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने अभी multi location claim settlement facility जो है वो लॉन्च करी है? सो बेसिकली वो लॉन्च करी है एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ने, जिससे कि जितने भी उनकी फैसिलिटीज़ हैं ईपीएफओ की, वो किसी भी स्टेट उनके किसी भी सेंटर से अवेल करी जा सकती हैं। ये नहीं ज़रूरी है कि जिस स्टेट में जिस पर्टिकुलर सेंटर में एक पर्टिकुलर इंसान रजिस्टर्ड है उसी से करवाए, वो किसी भी रीजनल ऑफिस से उसको एक्सेस कर सकता है जितने भी उसके क्लेम्स हैं उनको। क्वेश्चन 44 है, कौन से बैंक ने लॉन्च करा है Suraksha salary account medium small and micro enterprises के लिए, राइट। सो वो बेसिकली एयरटेल पेमेंट्स बैंक्स है जिससे कि ऑनलाइन सैलरीज प्रोवाइड करा सके एमएसएमईज के ओनर्स अपने स्टाफ को, एंड अगर उनको कभी क्रेडिट चाहिए हो तो क्रेडिट दे सकें, राइट। एयरटेल बैंक के एमडी और सीईओ कौन है? अनुब्रता विश्वास जी। क्वेश्चन 45 है, कौन से बैंक ने लॉन्च करा है इंस्टा फ्लेक्सी कैश, जिसमें बेसिकली क्या होगा कि जैसे अगर जैसे ईएमआई कटती है, राइट, अगर आपके अकाउंट में पैसे नहीं है और ईएमआई कटवानी है या फिर आपको किसी को चेक देना है, सो बैंक आपको थोड़ा सा क्रेडिट दे देगा जिससे कि आपका चेक बाउंस ना हो, ईएमआई आप पे कर सको और उस क्रेडिट को आपको बाद में देना होगा। सो ये लॉन्च करा है आईसीआईसीआई बैंक ने, राइट। और आईसीआईसीआई बैंक के जो एमडी एंड सीईओ है वो कौन है? संदीप बख्शी जी।
क्वेश्चन 46 है union petroleum and national gas minister जो इन्होंने अभी recently Indian gas exchange launch करा है वो कौन है? बेसिकली वो हैं आपके धर्मेंद्र प्रधान जी। गैस एक्सचेंज क्या है? गैस एक्सचेंज एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिससे कि डिफरेंट डिफरेंट डीलर्स जो हैं वो गैस की ट्रेडिंग कर सकते हैं, जिसमें जो बिचौलियापन है, जो दलाली होती है बीच बीच में, वो खत्म हो जाएगी एंड डेफिनेटली सरकार से सीधा डीलर्स ले सकते हैं, राइट। आई जी एक्स जो है that is Indian gas exchange, वो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के अंतर्गत आता है, जिसमें सिर्फ गैस ही नहीं, डिफरेंट डिफरेंट जैसे बायोफ्यूल हो गया, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गए, उन सब का भी एक्सचेंज है ये। ओके, एंड ये है धर्मेंद्र सिंह जी। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च करा है ई ऑफिस एप्लीकेशन, जिससे कि वो अपने सारे इंटरनल प्रोसीजर जो है ऑफिस के जितने सारे काम हैं वो ऑनलाइन कर देगा। सो वो लॉन्च करा है सी बी आई सी ने। सी बी आई सी क्या है? Central board of indirect taxes and customs. Question 48 है, कौन से बैंक ने लॉन्च करा है first drone insurance? Drone insurance cover मतलब कि अगर आपका ड्रोन किसी को मार देता है या किसी की प्रॉपर्टी खराब कर देता है तो उस इंसान को आपको जो पैसा देना होगा वो ये बैंक देगा, एक तरह से इंश्योरेंस प्रोवाइड कराएगा। सो वो किसने कराया है? वो H D F C, Ergo और ट्रोपोगो ने मिलके करा है। सो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने अभी सेटअप करा है Khelo India state centre for excellence. कितनी स्टेट्स में सेटअप करा है ये? ये बेसिकली इन्होंने छह स्टेट्स में सेटअप करा है, जिससे कि ट्रेनिंग फैसिलिटीज अच्छी हो सकें अलग अलग स्टेट्स में, जिससे कि हम लोग ओलंपिक लेवल की ट्रेनिंग प्रोवाइड करा सकें हमारे एथलीट्स को। एंड ये हमारे मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स हैं किरण रिजिजू। क्वेश्चन 51 है, कौन सी मिनिस्ट्री ने अभी एक डिवाइस लॉन्च करी है जर्मी बैन? सो ये करी है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। सो बेसिकली ये एक तरह से जितने भी हमारे क्वारंटीन सेंटर्स हैं उनको सैनिटाइज करेगी, जितने भी आइसोलेशन वार्ड्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, जनरल प्लेसेस हैं, उन सबको सैनिटाइज करने के काम आएगी ये machine. So ministry of home affairs ने ये लॉन्च करा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है feedback call centres on public grievances, इसको किसने लॉन्च करा है? इसको लॉन्च करा है जितेंद्र सिंह जी ने। जितेंद्र सिंह जी कौन है? ये है minister of state of personnel public and grievances. Okay, so इसमें क्या होगा, बेसिकली कोविड नाइन्टीन और कोरोना वायरस से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स आएंगी, लोगों की शिकायतें होंगी, वो एड्रेस करी जा सकती हैं, राइट, इस जो पोर्टल है इसके through. In how many states G O I that is government of India ने इंप्लीमेंट करा है गरीब कल्याण रोजगार अभियान? सो वो कितनी स्टेट्स हैं? वो हैं आपकी सिक्स स्टेट्स ने। ओके, सो सिक्स स्टेट्स में ये जो स्कीम है वो लॉन्च करी गई है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर्थ है, seventy fifth victory day parade जो है वर्ल्ड वॉर टू की, वो कहाँ पे होगी? ओके, वो होगी बेसिकली वो मॉस्को में होगी, जो कि रशिया की कैपिटल है। इंडिया में भी जो मिलिट्री सर्विसेज हैं वहाँ के, उनके लिए इनविटेशन आया है, सो इंडिया भी अपना डेलीगेशन भेजेगा। ओके, ये वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, वो उनका नाम क्या है? Vladimir Putin. Question number 55 है, how many Indian firms W E F की 2020 टेक्नोलॉजी पायनियर्स की लिस्ट में उन्होंने शामिल करा है, राइट। सो दो इंडियन फर्म्स हैं, दो इंडियन फर्म्स कौन कौन सी हैं? एक तो जेस्ट मनी है एंड एक आपकी है स्टेल ऐप्स। ओके, ये दो ऐप को नाम याद रखना है, जो कि W E F, W E F क्या है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इसकी जो लिस्ट निकाली है इसने 2020 टेक्नोलॉजी पायनियर्स की, इसमें ये दो ऐप्स जो हैं वो फीचर हुई हैं।
क्वेश्चन 56 है पे एज you fly. ये हमने जो अभी क्वेश्चन करा था ना ड्रोन वाला, उसी से रिलेटेड है, मगर ये क्योंकि बाद में आया था इसलिए इसकी जो टर्म है पे एज you fly insurance, उस इंश्योरेंस का नाम क्या है? उस इंश्योरेंस का नाम है पे एज you fly, जिससे कि ड्रोन, आपका ड्रोन अगर किसको कब कुछ डैमेज करेगा सो वो कंपनी प्रोवाइड कराएगी। सो वो कौन है? वो है H D F C Ergo and Tropogo, जैसे कि मैंने आपको बताया भी था। क्वेश्चन 57 है, मारुति सुजुकी ने अभी किस बैंक के साथ पार्टनरशिप करी है जिससे कि वो अपने कस्टमर्स को नई नई स्कीम्स प्रोवाइड कराएगी, फाइनेंसेस प्रोवाइड कराएगी। सो वो जो बैंक है वो है करूर वैश्य बैंक। क्वेश्चन 58 है, India's first mobile lab Covid 19 के टेस्टिंग के लिए किसने लॉन्च करी है? सो वो लॉन्च करी है हर्षवर्धन जी ने, और उस लैब का नाम क्या है? I lab. I stands for infectious disease diagnostic lab. Okay, question 59 है, what is the name of the app to provide information on ICU beds, ventilators in Mumbai? Okay, so उस ऐप का नाम क्या है? उस ऐप का नाम है एयर वेंटी। क्वेश्चन नंबर 60 है, कौन से बैंक ने सरल स्कीम लॉन्च करी है जिससे कि वो अफोर्डेबल हाउस लोन्स देगा, सबको नहीं देगा, कुछ वुमेन को देगा, लोअर मिडिल इनकम ग्रुप लोगों को देगा। सो वो कोई और नहीं है, वो है आपका आईसीआईसीआई बैंक। और आईसीआईसीआई बैंक के जो सीईओ है वो कौन है? अनिरुद्ध कामनी जी, जिनकी फोटो आप देख सकते हैं। कौन सी दो ऑर्गेनाइजेशन ने एमओयू साइन करा है जिससे कि वो पीएम स्वनिधि स्कीम को इंप्लीमेंट करेंगे? सो वो मिनिस्ट्रीज हैं ministry of housing urban affairs and SIDBI. SIDBI क्या है? सिडबी है आपका small industries development bank of India. Okay, so ये दोनों ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो मिलके पीएम स्वनिधि स्कीम, जिसमें कि स्ट्रीट वेंडर्स को हम लोग लोन देंगे, वो प्रोवाइड कराएगा। क्वेश्चन 62 है, which ministry release the national report on the state of climate crisis. ये पहली रिपोर्ट है जो लॉन्च हुई है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। सो इसको किसने लॉन्च कराया है? इसको लॉन्च कराया है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने इनॉग्रेट करा है good governance practices in a pandemic? एक ऐसी वर्कशॉप हुई है, सो इसको किसने इनॉग्रेट करा है? इसको इनॉग्रेट करा है जितेंद्र सिंह जी ने। ओके, क्वेश्चन 64 है, इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे, ये हम लोग कब मनाते हैं? ये हम लोग मनाते हैं 13 जून को। ओके, और इसका थीम क्या है? इसका थीम है मेड टू शाइन। क्वेश्चन 65 है, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हम लोग कब मनाते हैं? वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हम लोग मनाते हैं 14 जून को। ओके, एंड क्वेश्चन नंबर 66 है, हम लोग वर्ल्ड विंड डे कब मनाते हैं? वर्ल्ड विंड डे हम लोग मनाते हैं 15 जून को। ये थोड़े डेट्स के क्वेश्चन हैं जो मैंने लास्ट के लिए रखे थे। क्वेश्चन 67 है, हम लोग international day of family remittances कब मनाते हैं? ये हम लोग मनाते हैं 16 जून को। ओके, ये क्या होता है, क्या क्यों मनाते हैं, ये सारी डिटेल्स हमने हमारी जो डेली वीडियो है उसमें बता रखी है। सो अगर आपको देखना है वो डेली वीडियो तो आप रोज सुबह 7 बजे हमारे चैनल पे आइएगा, वो हम लोग वीडियोस अपलोड करते हैं, प्लस उसमें हम लोग गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशंस भी बताते हैं, right. World day to combat desertification and drought, ये हम लोग कब मनाते हैं? ये हम लोग मनाते हैं 17 जून को।
क्वेश्चन नंबर 69 है, हम लोग सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे हम लोग कब मनाते हैं? सो, हम लोग मनाते हैं 18 जून को, राइट। और लास्ट क्वेश्चन है, हम लोग elimination of sexual violence in conflict, ये डे हम लोग इसके प्रति जो अवेयरनेस है इसको मनाने के लिए हम लोग कब मनाते हैं? इसको मनाते हैं हम लोग नाइनटीन्थ ऑफ जून को। और इसको कौन मनाता है? इसको मनाता है यूनाइटेड नेशन। यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल कौन है? अंतोनियो गुतरे। सो यही सत्तर क्वेश्चन थे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थे इस वीक में, एंड वी होप कि आपको कंटेंट प्लस डिलीवरी अच्छी लगी हो, क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा हैं, हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपकी कवर हो जाएँ, इसलिए हम लोग थोड़े रिवीजन मोड में थे, नहीं तो हम डिटेल में भी पढ़ा सकते हैं, मगर डिटेल में पढ़ाने के लिए यही है कि आपको रोज़ वीडियो देखनी चाहिए। ये मेरा पर्सनल सजेशन है, बिकॉज उससे क्या होगा, आपका डेली रूटीन बनेगा और 15 से 20 मिनट देकर अगर आपका एक सब्जेक्ट कवर हो रहा है, so that is not a very big thing, वो बहुत ही अच्छी चीज़ है जो आप कर सकते हैं। सो, आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, because your feedback is very important for us. Okay, it helps us to grow. So thank you very much and we hope to see you tomorrow morning. Thank you.